हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए फिर से लेके आई हूँ salid resipie, एक हेल्दी डाइट। जो लोग रात को खाना अवॉइड करते हैं, सिर्फ सैलेड खाते हैं, तो मैं सैलेड के उनके लिए नए नए तरीके लाती हूँ। तो आज फिर से मैं एक तरीका आपके लिए लाई हूँ। अगर आपको पसंद आए तो like, subscribe और शेयर कीजिएगा वीडियो को। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने लगभग सभी सब्जियाँ डाली हैं, तो मैं आपको बताऊँगी मैंने इसमें क्या क्या डाला है और ये किस तरीके से बनाया। ये देखिए, मैंने गोभी और बीन्स ली है, इसे बिल्कुल बारीक बारीक काट के मैंने इन्हें स्टीम कर लिया है, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था उसी तरीके से। ये देखिए, अब मैंने ये पत्ता गोभी ले ली है, छोटी छोटी काट के गाजर ले ली है बारीक कटी हुई बिल्कुल। ये मैंने एक चकुंदर ले ली है छोटी काट के, और ये मैंने खीरा बिल्कुल बारीक काटा है। ये प्याज थोड़ी मोटी काट के, ये चार कली लहसुन की, एक नींबू, और ये बिल्कुल बारीक कटी हुई प्याज ऊपर से डालने के लिए। अब चलिए ये देख लेते हैं कि हमारी सब्जियाँ स्टीम हुई कि नहीं। अभी देखिए सब्जियाँ हमारी स्टीम हो गई हैं। बाकी सब्जियों को स्टीम करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ये मैंने गाजर डाल दी है और ये चकुंदर, बस इन्हें हमने गैस बंद कर दिया। हल्की सी भाप लगानी है, बिल्कुल जो बंद गैस में ही हमारी बन जाएगी वही। बाकी खीरा तो खाली ऐसे भी अच्छा लगता है कच्चा। अब मैंने कढ़ाई में हल्का सा घी चढ़ा लिया है, इसमें मैं हल्का सा जीरा डाल दूँगी और थोड़ी सी डाल दूँगी इसमें राई। अब राई अच्छे से चटक जाएगी तो इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी हींग। उसके बाद इसे चलाते हुए इसमें सबसे पहले डाल देंगे हम अपना लहसुन। अभी देखिए, अब हम अपनी सब्जियों को निकाल लेते हैं। ये देखिए अच्छी सी पक गई है। तो लहसुन डालने के बाद लहसुन पक जाएगा, उसके बाद हम डालेंगे इसमें मोटी कटी हुई प्याज। प्याज को अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद सबसे पहले हम डाल देंगे इसमें हल्का सा नमक। ये देखिए मैंने नमक डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसके बाद हम इसमें डालेंगे अपनी पत्ता गोभी, जो कि मैंने बिल्कुल बारीक काट ली थी। ये देखिए बिल्कुल बारीक कटी हुई पत्ता गोभी है, आप चाहें तो इसे घिस भी सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इस हल्का सा धनिया पाउडर डाल देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अपनी सारी स्टीम करी हुई सब्जियां और अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है। अब इसमें हम नींबू का रस डाल देंगे।
लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे खीरा। ये देखिए, खीरा बिल्कुल बारीक कटा हुआ है, क्योंकि खीरे को बिल्कुल भी पकाने की ज़रूरत नहीं, खीरा कच्चा भी अच्छा लगता है। तो बाकी सारी सब्जियों को हम बिल्कुल कच्चा नहीं खा सकते तो हल्की सी स्टीम कर लेते हैं। इस तरीके से जब आप सैलेड बनाते हैं तो इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी ख़त्म नहीं होती है और ये खाने में भी अच्छा लगता है। अब ऊपर से थोड़ी सी डाल देंगे बारीक कटी प्याज। आप चाहें तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं।